चलिए शुरुआत करते हैं आज की न्यूज़पेपर की। हम पहली न्यूज़ देखने वाले हैं, केयर्न एनर्जी बनाने वाली एक कंपनी है और इंडिया है, दोनों के बीच में जो विवाद चल रहा था, तो उसी विवाद के चलते चलते केयर्न एनर्जी ने ये कहा है कि कोर्ट ने हमें ये अनुमति दे दी है कि अब हम बीस इंडियन एसेट जो कि पेरिस में हैं उनको अटैच कर सकते हैं। ठीक है, तो ये क्या विवाद था, कैसे इनके बीच विवाद हुआ। और दूसरी बात ये है, तेईस मिलियन डॉलर की संपत्ति आंकी जा रही है, ठीक है, इंडिया की बाहर विदेश में। लेकिन केंद्र सरकार ऐसा कह रही है कि अभी तक तो हमारे पास कोई ऐसा ऑर्डर नहीं मिला है जैसा कि कंपनी हमें कह रही है। तो ये a file photo of the Cairn crude oil storage facility in Rajasthan. तो ये केयर्न कंपनी का ही यहाँ पर पिक्चर दिखाया गया है। देखो, यदि हम बात करें पेरिस कोर्ट की, तो कोर्ट ने ये कहा है कायरन जो केयर्न जो कंपनी है वो बीस एसेट को जब्त कर सकती है। ठीक है, जो कि उसका जो ड्यू बचा हुआ था ना one point two billion dollar का ड्यू। दूसरी बात ये है, इंडिया के यदि हम एसेट की बात करें, संपत्ति की बात करें पेरिस में, तो वो उसका एस्टिमेट लगाया जा रहा है तेईस मिलियन डॉलर का। और इस कंपनी ने आइडेंटिफाई किया है इंडियन एसेट को पूरे, यदि हम वर्ल्ड में देख लेना तो सत्तर बिलियन डॉलर का। कंपनी ने यू एस में अपनी याचिका दायर करी थी ताकि जो एयर इंडिया है उसको लायबल बनाया जा सके पेइंग अप के लिए। थोड़ी सी जानकारी इस कंपनी के बारे में हम देख लेते हैं। ये यूरोप की leading independent oil and gas exploration और डेवलपमेंट कंपनीज के अंतर्गत शामिल है। इसको लिस्टेड किया गया है लंदन स्टॉक एक्सचेंज एक्सचेंज में इसको शामिल भी किया गया है। इसने डिस्कवर किए हैं और डेवलपमेंट भी किए हैं oil and gas reserves in variety of location around the world. तो केवल यू के अकेले में ही ये काम नहीं करती है, पूरे वर्ल्ड में इसने ऑयल और गैस को एक्सप्लोर किया है, उन क्षेत्रों को डेवलप किया है। अब यदि हम इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो एडिनबर्ग यू के में स्थित है। इसके फाउंडर हैं बिल गेमेल। इसको फाउंड किया गया था उन्नीस सौ इक्यासी में। अब हम देख लेते हैं आखिर विवाद क्या है। तो केयर्न ब्रिटेन की कंपनी है। दो हज़ार सात में भारत में अपने आप को ये क्या है ना, इस स्टॉक मार्केट में लिस्ट करवाने के लिए I P O उसने पेश किया था।
इससे एक साल पहले उसने केयर्न इंडिया के साथ में अपनी कई सारी यूनिट का विलय कर लिया। अब इससे क्या हो गया, इनके मालिकाना हक में कोई बदलाव नहीं आया। केयर ने इसके लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड से इजाज़त ले ली थी। सात साल बाद भारत में टैक्स डिपार्टमेंट ने उस पर कैपिटल गेन्स टैक्स का नोटिस भेज दिया। अब ये जो टैक्स वसूल किया गया था वो क्या होता है, स्टॉक मार्केट से पहले सरकार घर, संपत्ति, जेवर, car, bank, F D, N P S और बॉन्ड आदि की बिक्री से जो प्रॉफिट होता है उस पर कैपिटल गेन्स टैक्स वसूलती है। अब यदि पीरियड यदि हम लंबा मान लें, चाहे वो कोई भी चल संपत्ति हो अचल संपत्ति हो, इस पर जो हमको प्रॉफिट मिलता है और यदि सरकार उस पर टैक्स लगा दे तो इसको हम long term capital gains tax कहते हैं। अब उसने दो हज़ार चौदह में केयर्न से कहा कि I P O से पहले उसने अपनी कई सारी यूनिट को केयर्न इंडिया में मिला लिया, इससे उसे कैपिटल गेन्स हुआ, मतलब उसने कुछ लाभ कमाया, इसीलिए उस लाभ के लिए उसको टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन केयर ने क्या काम करा, इसके खिलाफ चली गई वो अदालत कि हम नहीं चुकाएंगे। तो भारत में टैक्स डिपार्टमेंट ने दस हज़ार करोड़ से अधिक जो बकाया है, जो टैक्स के रूप में एवज इसी के रूप में केयर्न इंडिया के दस परसेंट शेयर को अपने कब्जे में ले लिया कि वो तो टैक्स पटा नहीं रही है। अब इसी मामले की सुनवाई करवाने के लिए कंपनी चली गई नीदरलैंड हैग, ठीक है, आर्बिट्रल आर्बिट्रेशन कोर्ट ने। अब यहाँ पर भी जो फैसला है ना वो भारत सरकार के खिलाफ आया था, और अभी भी जो न्यूज़ हम देखे हैं उसमें भी जो कंपनी है ना उसका ही साथ कोर्ट ने दी है। और कोर्ट ने ये कह दिया कि ब्याज सहित ये रकम आपको कंपनी को वापस करना पड़ेगा, ऐसा भारत सरकार को कहा गया।
इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं इंटरिम बेल से रिलेटेड। तो न्यूज़ यदि हम देखें ना तो सुप्रीम कोर्ट ने जो आगरा की सेंट्रल जेल है, यहाँ पर कई सालों से जो कैदी सड़ रहे थे उनको अंतरिम जमानत दे दी है। अंतरिम जमानत का मतलब है कि ऐसी बेल या फिर ऐसी जमानत जो कि टेम्पररी और शॉर्ट शॉर्ट टर्म या फिर शॉर्ट पीरियड के लिए प्रोवाइड की जाती है by the court till the application seeking anticipatory bail या फिर रेगुलर बेल is pending. यदि किसी ने किसी का रेगुलर बेल पेंडिंग है तो उसको अंतरिम बेल जमानत मिल सकती है।
अब हम आते हैं न्यूज़ की तरफ और देख लेते हैं न्यूज़ को। सुप्रीम कोर्ट ने ग्रांट किया है बेल कितने लोगों को? तेरह लोगों को, जो कि यूपी के जेल में नॉर्म्स जो रहते हैं, कानून नियम कानून जो बने हुए हैं, उनके अगेंस्ट में उनको जेल में डाल के सड़ाए रहे थे। इसी के चलते चलते सुप्रीम कोर्ट को खुद आगे आना पड़ा। तो सुप्रीम कोर्ट ने थर्सडे के दिन ग्रांट किया इंटरिम बेल टू तेरह प्रिजनर्स जो कि लैंग्विशिंग हो रहे थे आगरा सेंट्रल जेल में, जेल में सड़ रहे थे फॉर पीरियड रेंजिंग फ्रॉम चौदह से लेके बाईस साल हो गए हैं उनको जेल में, जबकि उन्होंने अपनी जुवेनलिटी को सिद्ध की सिद्ध भी कर दिया था, प्रूव भी कर दिया था जब उन्होंने वो काम किया था तब। इसके बावजूद उनको जेल में रखा गया, बेल नहीं मिली उनको। तो जब उन्होंने अपनी जुवेनालिटी मतलब किशोर अवस्था या फिर आप कुछ भी जवानी कहिए, पार्टिकुलर एज जो रहती है उसको उन्होंने साबित कर दिया था, इसके बाद भी यदि उनको जेल में डाल दिया जा रहा है तो वो गलत होता है। जैसे कई सारे एग्जाम्पल हम देखते हैं ना, जितनी पार्टिकुलर सज़ा है, मान के चलो तीन साल कोई अपराध करने की सज़ा है तो दस साल तो उसको जेल में ही बंद करके रखा जाता है। मतलब इतना ज़्यादा जेल में उसको रख दिया जाता है कि जितनी उसको रियल में सज़ा तक नहीं होगी। ऐसे ऐसे केस देखने को हमको मिलते हैं। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने उनको अंतरिम जमानत दे दी है। अब हम वो बात देख लेते हैं जो बात कोर्ट के द्वारा कही गई है। कोर्ट के द्वारा ये बात कही गई है कि जो भी एक्यूज्ड है, जो भी अपराधी है, जिसने अपराध किया है, वो राइज कर सकता है claim of juvenility at any stage of the criminal trial या फिर even any time after his conviction. ठीक है, वो जब चाहे अपनी जुवेनालिटी को क्लेम कर सकता है। दूसरी बात, यदि जो क्लेम है ना उसका कि वो जुवेनाइल है, वो ट्रू पाया जाता है तो court should maintain the conviction, लेकिन set aside the sentence and forward the case to the juvenile justice board. अब जहां केस को भेजना था वहां केस जा ही नहीं पा रहा है, तो ये लोग यहाँ जेल में सड़ रहे हैं। जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में भेजना था ना उसको, जब वो किशोर अवस्था वाला केस है तो आप यहाँ इतने समय तक पेंडिंग क्यों रखे हो। A juvenile can be punished only for a maximum period of three years. तीन साल की सज़ा होनी थी, लोग चौदह साल से बाईस साल से जेल में जल रहे हैं। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं असम से। तो सबसे पहले असम का मैप हम देख लेते हैं। यदि हम इंडिया के एकदम पूर्व वाले हिस्से की तरफ जाते हैं तो लास्ट वाले हिस्से में हमको पड़ता है असम।
अब असम की बाउंड्री को हम देखें तो ये इसके नॉर्थ वाले हिस्से में भूटान के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। और यदि इसका हम हिस्सा देखें तो इस प्रकार से पूर्व से लेकर के पश्चिम वाला हिस्सा और ये तो नॉर्थ वाला हिस्सा है, उधर भूटान है, अरुणाचल प्रदेश है, और भूटान के नीचे ही फिर पश्चिम बंगाल के साथ में अपनी बाउंड्री को ये शेयर करता है। पश्चिम बंगाल से जैसे ही हम नीचे उतरते हैं उसके बाद बाउंड्री शेयर करता है बांग्लादेश के साथ में। इसके बाद फिर मेघालय, मेघालय से नीचे यदि हम आएंगे तो त्रिपुरा के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। और सबसे नीचे में मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड, इतने सारे स्टेट और देशों के साथ में ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। अब चलते हैं न्यूज़ की तरफ और देख लेते हैं न्यूज़। तो असम की कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है कैटल प्रोटेक्शन बिल। कैटल मतलब होता है पशु, जिसको मवेशी, गाय, बैल, ढोर भी बोलते हैं। तो उनके प्रोटेक्शन से रिलेटेड बिल अभी कैबिनेट ने उसके लिए सहमति दे दी है। अब क्या है, इसको अपने स्टेट में रखा जाएगा, जब भी बैठक होगी उसके बाद फिर इसको कानून बनाया जाएगा। असम की कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है a bill for protecting the cattle. ऐसा स्टेट की जो पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर हैं पीजूस हजारिका, इनका कहना है थर्सडे के दिन। अब हम देख लेते हैं इसका नाम क्या रखा गया है, the Assam cattle preservation bill दो हज़ार इक्कीस। अब जैसे ही असेंबली सेशन आएगा ना आने वाले टाइम में, तो इसको रखा जाएगा। ये जो कानून है वो रिप्लेस कर देगा उन्नीस सौ पचास में जो कानून बना था the Assam cattle preservation act, उसको उसकी जगह पे नया ये आने वाला। इसमें क्या मेन बात कही गई है पुराने वाले में, इसमें ये बात कही गई है slaughter of cattle above चौदह year of age with proper approval by local veterinary officer. ठीक है, देखो यदि किसी केटल की एज चौदह साल से ऊपर की है और यदि कोई लोकल वेटनरी ऑफिसर इसके लिए अप्रूवल दे देता है प्रॉपर की, तो वो अलाउ करता है स्लाटर को, मतलब कि उनको मारा जा सकता है, उनकी हत्या की जा सकती है। तो देखो हमारी जो गवर्नमेंट है ना वो एकदम कमिटमेंट कर रही है bringing a cow protection bill, mainly focus इसी बात पर है। और कैबिनेट ने क्या कहा है कि जैसे ही असेंबली की बैठक होगी हम इसको लाने वाले हैं।
इसके अलावा कुछ और बातें हमको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। जो चीफ मिनिस्टर है ना हिमंता बिस्व शर्मा, इन्होंने कहा था, क्या प्रपोज किया था, लेजिस्लेशन ये बनाएंगे जो कि बैन करेगा मूवमेंट ऑफ the cattle. ठीक है, केटल का मूवमेंट यदि कहीं हो रहा है तो उसकी बहुत जांच परख होने वाली है। कहीं से भी आ रहा है, अपने स्टेट में आ रहा है या कहीं से भी जा रहा है, तो मेन जो उद्देश्य है ना, जो स्मगलिंग होती है बांग्लादेश के लिए, उसके चलते चलते उन्होंने ये बात कही थी। इसके अलावा असेंबली में ये भी कहा था कि जो बीफ है, गाय का जो मांस है, जहाँ पर हिंदू लोग रहते हैं वहाँ पर उसकी बिक्री या फिर उसको कंज्यूम नहीं किया जाएगा। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं हिमाचल प्रदेश से। तो हिमाचल प्रदेश के भूतपूर्व जो मुख्यमंत्री थे सी एम वीरभद्र सिंह, इनकी डेथ हो गई है और ये काफ़ी बढ़िया फिगर रहे थे हिल स्टेट में। इन्हीं के लाइफ स्टाइल के बारे में बात बताई गई है। Former Himachal Pradesh chief minister and veteran Congress के लीडर रहे वीरभद्र सिंह, इनकी डेथ हो गई है प्रोलॉन्ग्ड इलनेस के कारण से ऑन थर्सडे इन शिमला। सत्तासी साल इनकी उम्र थी। यदि हम बात करें कितने बार ये सी एम के पद पर रहे, तो छः टाइम चीफ मिनिस्टर रहे हैं ये, और दो बार कोरोना से रिकवर हो गए थे पास्ट थ्री मंथ में, और इनकी कार्डियक अरेस्ट के आने से इनकी डेथ हो गई है। अब इसी के चलते चलते तीन दिन का जो है शोक रखा गया है इनकी डेथ होने के कारण। अब थोड़ी इनकी लाइफ स्टाइल के बारे में देख लेते हैं। तो जो मिस्टर सिंह हैं ये nine time M L A रहे थे। ये इलेक्टेड हुए थे to the assembly first in October उन्नीस सौ तिरासी। असेंबली की यदि हम बात कर लें तो असेंबली में पहली बार इनको उन्नीस सौ तिरासी में चुना गया था। He was at present M L A from Arki assembly constituency in Solan district, और अभी तक भी ये कहीं ना कहीं एम एल ए रहे थे। इनको पहली बार इलेक्टेड किया गया था लोकसभा में उन्नीस सौ बासठ में, and in all he was a five time M P. He served as minister of state for industry in उन्नीस सौ बयासी तिरासी के दौरान। स्टे जो अलग अलग कैबिनेट में जो मंत्री रहते हैं ना, मंत्री रहते हैं, उसी में से स्टेट मंत्री ये रहे थे उन्नीस सौ बयासी से तिरासी के दौरान। इसके अलावा यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टील भी रहे दो हज़ार नौ से लेकर के दो हज़ार ग्यारह के बीच में, and union minister of micro small and medium enterprises from दो हज़ार ग्यारह से लेकर के दो हज़ार बारह। He was the Himachal Pradesh Congress committee president सतहत्तर, नवासी, उन्नीस सौ अस्सी और दो हज़ार बारह में।
इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं। अब जिस हिसाब से किसान लोग कृषि कानूनों को वापस लेने की बात कर रहे हैं और उनका ऐसा मानना है कि सरकार ये जो नए नियम कानून लेके आई है इनसे ए पी एम सी का काम पूरी तरह से ख़त्म होने वाला है। तो सरकार ये बताना चाहती है कि हम ऐसा नहीं है कि हम ए पी एम सी में पैसा इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, हम ए पी एम सी में पैसा लगा रहे हैं और अभी एग्जाम्पल के तौर पर बताई भी है। तो इससे किसानों को ये लगे कि नहीं, ए पी एम सी ख़त्म नहीं होंगी, मंडियां ख़त्म नहीं होंगी और ना ही एम एस पी ख़त्म होने वाली। इसी के चलते चलते सरकार ने क्या कदम उठाई है, इस न्यूज़ को हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो अभी हमने देखे हैं कैबिनेट में बहुत सारे बदलाव हमको देखने को मिले हैं, कई सारे मंत्री चेंज हुए हैं, बहुत सारे लोग तो न्यू आ गए हैं, राज्यपालों को भी चेंज किया गया है। यूनियन कैबिनेट ने डिसाइड किया है to extend the central sector scheme of financing facility under the agriculture infrastructure fund. तो ये फैसिलिटी का नाम है और ये अंडर आती है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। किन के लिए? इन स्टेट की एजेंसी इसमें शामिल हो जाएंगी। इसमें ए पी एम सी मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कम्युनिटीज़ भी शामिल हो जाएंगी। इसमें शामिल हैं as well as federation of cooperative organisation, farmer producer organisation शामिल है, सेल्फ हेल्प ग्रुप शामिल हैं, according to an official statement. अब क्या सुविधा सरकार दे रही है? Now they will be eligible for interest subvention, मतलब अनुदान, फॉर लोन्स अप टू दो करोड़ रुपया। बस लोन ही बांटना चाहती है सरकार। विथ ए पी सी एम सी को अलाउ कर दिया है कि अब ये भी एक्सेस कर पाएंगी सेपरेट लोन को for different kind of infrastructure project, जैसे कि अनाज रखने के लिए यदि उनको कोल्ड स्टोरेज बनाना है तो लोन बड़ी जल्दी मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। साइलोज बनाना है, सॉर्टिंग करना है, ग्रेडिंग करना है and assaying unit in their marketing yard. अब कहा ऐसा जा रहा है कि इसके कई सारे इफेक्ट होने वाले हैं। The period of the financial facility, इसको उन्होंने एक्सटेंड कर दिया है। कितने साल? दो साल एडिशनल कर दिया। कब तक? दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक। वाइल the यदि ओवरऑल पीरियड की हम बात कर लेना तो इस स्कीम का उसको एक्सटेंड किया गया है दो हज़ार बत्तीस तैंतीस तक। The modification in the scheme, अब जो भी मॉडिफिकेशन स्कीम में हमको देखने को मिल रहा है ये हेल्प करेगा बहुत सारे इफेक्ट को अचीव करने के लिए, ताकि जनरेशन इन्वेस्टमेंट आ सके, ठीक है, while ensuring that the benefit reach कहाँ तक, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर तक।
इसके अलावा A P M C markets are set up to provide market linkage और create an ecosystem of post harvest public infrastructure open to all farmers.